हाय दोस्तों तो आज मैं आपको fruit carrot से आपको ग्रो बैग यानी कंटेनर बनाना सिखाऊँगा। तो ये fruit carrot आपको पचास रुपये में कहीं भी मिल जाएगा। तो चलिए आज इस fruit carrot से मैं आपको अपने किचन गार्डन में पौधे लगाने के लिए ट्रे बनाना सिखाता हूँ और और fruit carrot को आप ग्रो बैग में कैसे बदल सकते हैं। तो चलिए मैं बनाना सिखाऊँगा।
दोस्तों, सबसे पहले आपको ये fruit carrot लेना है। देखिए, ये fruit carrot आपको मार्केट से कहीं में भी मिल जाएगा, पचास रुपया इसका दाम है। और वेस्ट प्लास्टिक, जो ख़राब प्लास्टिक, आप बढ़िया भी ले सकते हैं। मैं ख़राब प्लास्टिक को काट लिया हूँ। देखिए, मैं किसी तरीके, किस तरीके से बैठा रहा हूँ, इसी तरीके से आपको बैठाना है। ये देखिए इसके चौड़ाई। इसके बाद इसको आपको जिधर जिधर बैठाना है उधर आपको ये प्लास्टिक को सेट कर लेना है दोस्तों। ये देखिए मैं जिस तरीके से सेट किया उसी तरीके से आपको सेट कर लेना है। फिर उसके हिसाब से आपको कट कर लेना है। देखिए मैं कैंची से किस तरह का कट कर रहा हूँ, उसके हिसाब से, कैरेट के हिसाब से मैंने प्लास्टिक को कट कर लिया है। आप इसमें कोई भी प्लास्टिक दे सकते हैं। मैं इसमें वेस्ट प्लास्टिक दे रहा हूँ दोस्तों, जो मेरे काम का नहीं है। तो इस कंटेनर में मैंने प्लास्टिक उसके माप के ले लिया है और उसी के हिसाब से मैं ये टेप मार रहा हूँ। देख लीजिए, टेप को आपको इसी तरीके से एक कोने से दूसरे कोने तक मारना है ताकि ये प्लास्टिक हिले ना, मिट्टी सरके ना, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इसी तरीके से आपको प्लास्टिक को टेप के साथ कंटेनर में साट देना है। देखिए मैं किस तरीके से साट रहा हूँ, इसी तरीके से आपको टेप को चिपका लेना है और हैंडल जो है दो साइड का, दोनों हैंडल को छोड़ देना है। इसी तरीके से आपको चिपकाना है। देखिए मैंने हैंडल के पास चिपका दिया है ये टेप। तो ये आप हैंडल पकड़ के आप इसे कहीं भी ले जा सकते हैं और इसमें आपको सॉइल, हल्का सॉइल डालना है दोस्तों। मैं किस तरीके से डालूंगा वो देख लीजिएगा, मेरे वीडियो में बने रहिए दोस्तों। और इस फ्रूट, fruit container से आप फल, सब्जी, बैगन, टमाटर, मटर कुछ भी उगा सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको कंटेनर बनाना है। ये देखिए मैंने दोनों साइड कवर कर लिया और ये तीसरा साइड कवर कर रहा हूँ। इसी तरीके से आपको टेप से साट देना है। देखिए मैं किस तरीके से साट रहा हूँ। ये fruit container दोस्तों, छत पे आप ढेर सारा सब्जी, फल, पालक, धनिया, टमाटर, बैगन कुछ भी ले सकते हैं। ये Tony Garden है दोस्तों, मैं हर चीज़ घर पे बनाना सिखाता हूँ। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं हर दिन आपको एक नया वीडियो दे सकूँ। और नीचे है देखिए इसी तरीके से एक छोटा सा प्लास्टिक को काट के नीचे साट देना है ताकि ये ड्रेनिंग होल बना रहे।
और ड्रेनिंग होल के लिए आपको छोटे छोटे छेद कर लेना है प्लास्टिक में, ताकि मिट्टी बह के बाहर ना जाए। इसी तरीके से जिस तरीके से मैं साट रहा हूँ देखिए, और इसी तरीके से आपको चाकू से छेदा कर लेना है। ये देखिए मैंने चारों कोने को टेप से साट दिया ताकि नीचे नीचे से मिट्टी बह के न जाए। ये देखिए मैं चाकू से होल कर ले रहा हूँ छोटे छोटे, ताकि पानी ही जाए, सिर्फ मिट्टी ना जाए। और इसमें मैं लाइट वेट सॉइल डालूँगा ताकि ये कंटेनर आप कहीं भी उठा के ले जा सकते हैं। और टेरिस के मामले में तो आपको हल्का सॉइल ही यूज़ करना होगा दोस्तों। तो ये देखिए मैं सबसे पहले कंटेनर में पत्ते ले लिया, सूखे पत्ते। इसी तरीके से आपको सूखा पत्ता लेना है ताकि कंटेनर हल्का वेट रहे। उसके बाद आपको गार्डन सॉइल अप्लाई करना है। देखिए मैं किस तरीके से कर रहा हूँ, इसी तरीके से गार्डन सॉइल अप्लाई कर देना है दोस्तों। और वो जो पत्ता है उसे कवर कर देना है। और ये राइस राइस का छिलका है, चावल का छिलका जो बोलते हैं, धान का छिलका, इसे आपको अप्लाई करना है। आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं है, इसे आपको मिला देना है अच्छे से। इससे क्या होगा कि आपका सॉइल लाइट वेट बना रहेगा, आपका कंटेनर बहुत हल्का रहेगा। फिर से आपको मिट्टी इसमें डालना है। मिट्टी डालने के बाद आपको थोड़ा सा काउ डंक यानी गोबर की खाद दे देना है। इसके बाद इसको आपको फिर से मिला देना है अच्छे से। इसके ऊपर से फिर से आपको सॉइल देना है। तो ये ती थ्री लेयर बन गया दोस्तों इस कंटेनर में। तो ये लाइट वेट कंटेनर बन गया दोस्तों। आप कहीं भी इसे ले जा आ सकते हैं और आपका छत पे भी कोई हानि नहीं होगा दोस्तों। तो इसी तरीके से लाइट वेट कंटेनर बनाने के लिए अब मैंने आपको सिखाया। और इसमें सब्जी फल कुछ भी ले सकते हैं। ये देखिए मैंने फिर से ऊपर से राइस का छिलका ले लिया, धान का छिलका, जो आपका कंटेनर को हल्का फुल्का बना रहेगा। और इसमें कुछ भी लगाइएगा उसका जड़ बहुत अच्छा ग्रोथ होगा। तो मैं इसमें क्या लगाया हूँ मैं देख लीजिए, इसमें मैं पालक लगाया हूँ दोस्तों। ये देखिए मेरा फ्रूट कंटेनर, ये फ्रूट कंटेनर में मैंने पालक लगाया है और इसका ग्रोथ देख सकते हैं दोस्तों। मैंने इससे एक बार हार्वेस्टिंग ले चुका हूँ और ये पालक फिर से ग्रो हो चुका है। तो इसी के पालक का वीडियो देखने के लिए मेरे वीडियो में जाइए, मेरे चैनल को लाइक।